वो डोरेमोन वाली टाइम मशीन तो सबने देखी ही होगी। हम बचपन में कितना ड्रीम करते थे ना उस चीज़ के बारे में कि काश हम पास्ट में जा पाते और हम सारी चीज़ों को देख पाते, कैसा कल्चर था, कैसे क्या चीज़ें थी, हम सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस कर पाते। तो आज आपको यही एक्सपीरियंस दिलाने के लिए will be discussing a story जिसका नाम है अ साउंड ऑफ Thunder, जिसको Ray Bradbury ने लिखा है, जो कि एक अमेरिकन राइटर है। So welcome back to Unexplored Literature guys. Thank you so much for 200 subscribers and this was our target one. Thank you so much for helping us to achieve that. Keep supporting always and we'll achieve many more targets in the upcoming time, so stay connected. So without wasting much of your time, let's talk about Ray Bradbury, the American author, who was born in 1920 and died in 2012. His main genre was fantasy, sci-fi, horror, mystery, realistic fiction. And his famous works are Fahrenheit 451, that was written in 1953, The Maritime Chronicles, that was written in 1950, Something Wicked This Way, The Illustrated Man, that was written in 1951, Dandelion Wine, written in 1951. He received Pulitzer Prize in 2007. Now let's start the summary of the story. A Sound of Thunder is one of the best known short stories by Ray, and the story was first published in Collier's magazine in 1952, and it was later published in Ray's short story collection known as The Golden Apple of the Sun. ये एक टाइम ट्रेवल स्टोरी है जो कि बताती है कि कैसे अगर हम पास्ट में कुछ चेंज करेंगे तो वो एक मोमेंटम या फिर कैटास्ट्रॉफिक चेंज लेके आएगा फ्यूचर के अंदर। स्टोरी स्टार्ट होती है 2055 फ्यूचर ईयर से, जहाँ पर एक time travel safari company USA के अंदर क्या करती है, अलाउ करती है एनिमल हंटर्स को ट्रैवल बैक करने के लिए टाइम मशीन में, ताकि वो क्या कर सके, जो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, जो विलुप्त हो चुके हैं एनिमल्स जैसे कि डायनासोर, उनको मारने के लिए। अब हमारे एक करेक्टर हैं जिनका नाम है स्किल्स। वो क्या करते हैं, दस हज़ार डॉलर पे करते हैं ताकि वो क्या कर सके, हंट कर सके एक ट्राइनोसॉरस रेक्स को, जो कि एक स्पीसीज है किसका, डायनासोर का। अब साथ के साथ एक दूसरा नैरेटिव भी चल रहा है, तो वो दूसरा नैरेटिव क्या है कि यूएस में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हो रहे हैं एंड उसमें क्या हुआ है, जो किथ है वो जीत चुके हैं रेदर देन डस्चर, जो कि एक एंटी, अ, वो थे इंटेलेक्चुअल। तो सारे खुश हैं अमेरिका में कि चलो भाई अगर ये जो डस्चर है ये आते तो उसकी वजह से क्या होता है, डिक्टेटरशिप छा जाता है पूरे अमेरिका में। But this man Kith, he is very reliable और ये बहुत ही वर्दी सा क्या है, लीडर है।
फिर स्टोरी शिफ्ट होती है फर्स्ट नैरेटिव पे वापस, जहाँ पे ट्रेविस, ट्रेविस कौन है? सफारी गाइड है, जो कि बताते हैं स्किल्स को कि भाई तुम्हारे साथ दो फेलो ट्रेवलर्स भी जाने वाले हैं और एक मेरा असिस्टेंट जाएगा जिसका नाम होगा लेस्परेंस। तो वो उनको इंस्ट्रक्ट करते हैं कि आपको जो बोला जाए, जब बोला जाए तभी करना है, फालतू अपना ज्ञान नहीं चलाना वहाँ पर। तो दे इंस्ट्रक्टेड देम कि जहाँ पे हम शूट करने को बोले ना और जब शूट करने को बोले तभी शूट करना, and you don't have to touch anything. साथ ही साथ हम तुम्हारी सेफ्टी का भी कोई गारंटी नहीं लेते हैं, ज़िंदा बच के आओगे तो ठीक है, मरोगे तो just we can't just assure तुम्हारा सेफ्टी। तो अब प्लान क्या था कि उनको शूट करना है एक टायरानोसॉरस रेक्स, जो कि अराइव होगा कब, जब वो 60 मिलियन ईयर, अ, जो है वो पास्ट में चले जाएँगे। जो डायनासोर था वो स्पेशली चोजन था और उसको रेड कलर से मार्क किया था इस लेस्परेंस ने, जो कि कौन थे, गाइड, अ, जो गाइड फेलो थे किसके, ट्रेविस के। क्योंकि ये जो एनिमल था, अ, डायनासोर, उसकी डेथ निश्चित थी कुछ मिनट बाद इन पास्ट। मतलब कि कुछ इस तरीके से कि मैं बोलूँ कि एक इंसान है, वो मरने वाले हैं एक घंटा पहले, तो आप फ्यूचर से आए पास्ट में और आप उनको पहले मार दे रहे हैं, क्योंकि उनको मरना तो था ही अब कुछ मिनट पहले। तो आपका वो फन वाला चीज़ हो गया कि भाई हमने, अ, पास्ट में आके किसी को मार दिया। तो इस तरीके से, तो ऐसा ही डायनासोर के साथ है कि वो कुछ मिनट बाद मरने वाला है, तो उसके जीने मरने से, मतलब एक दो मिनट जीने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो जो ये चीज़ है उससे कुछ भी इंटरफेरेंस नहीं होगा पास्ट के अंदर, क्योंकि जो हमारा मेन टास्क है वो क्या है, हमारा मेन टास्क ये है कि हम पास्ट में जा तो रहे हैं, उसकी चीज़ों को देख तो रहे हैं, पर इंटरफेयर नहीं करना है। ये कंपनी चल तो रही थी, लेकिन जो यूएस गवर्नमेंट था उसको ये चीज़ें पसंद नहीं थी, इसलिए कंपनी को बहुत सारा जो अमाउंट था वो पे करना पड़ता था गवर्नमेंट को, ताकि वो चीज़ें चलने, you know, एक परमिट मिल जाए उनको उस चीज़ को चलाने का। तो जो ट्रेविस हैं वो उनको बताते हैं कि भाई अगर तुम यहाँ पे पास्ट में एक माउस को भी मारोगे ना, उसकी वजह से हमारा जो फ्यूचर है वो बहुत ज़्यादा ऑल्टर हो जाएगा, क्योंकि जो छोटी सी चीज़ है ना वो छोटा-छोटा ऐड होके एक बहुत बड़ा चीज़ बन जाएगा। क्योंकि if a mouse is dead तो हम ये एज्यूम कर सकते हैं कि अगर वो कुछ टाइम जीता तो उससे क्या होता, एक फैमिली बन जाता माउस का। तो पूरे जो फूड वेब है वो वहाँ पे उसको डिस्क्राइब करते हैं कि एक माउस मरेगा, उसकी वजह से क्या होगा, जो उसको फीड करता है, जैसे कि फॉक्स उसको खाता है तो फिर फॉक्स का जो पॉपुलेशन है उस पर अफेक्ट होगा, एक जो अफेक्ट है उसका वो पड़ेगा इफेक्ट। और अगर फॉक्स कम होगा तो फिर लायन को खाना नहीं मिलेगा। तो पूरा फूड वेब बता रहा है कि भाई एक चीज़ कम हुई तो दूसरी कम होगी और दूसरी कम हुई तो तीसरी होगी। तो पूरा जो साइकिल है हमारा एक इन्वायरमेंट में वो पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा and which should not be uh, you know our concern कि हमें इस चीज़ को क्या करना है, अवॉइड ही करना है and we should take care of that. इस तरीके से वो उनको समझाते हैं। जो एस्किल्स हैं वो बहुत शौक होते हैं इस थ्योरी से कि भाई एक छोटी सी चीज़ से क्या फ़र्क पड़ता है, इतने सारे चूहे एक मर गया तो क्या हो गया। लेकिन फिर बाद में जब बारी आती है उनके किलिंग ऑफ डायनासोर वाले टाइम की, तो पैनिक के अंदर क्या होता है, जो हमारे स्किल हैं वो अपने जो रास्ता उनको बताया गया था कि भाई ये, ये मार्क्ड एरिया है, इस पे से चलना है, वो थोड़ा सा भटक जाते हैं जंगल के अंदर। तो अब इस जो स्किल्स है उनको पनिशमेंट दिया जाता है कि आप क्या करिए, टाइम मशीन में जाके बैठ जाइए क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा केयरलेसनेस दिखाया है। तो जैसे ही वो, अ, आते हैं वापस टाइम मशीन से अपने प्रेजेंट ईयर में, that was 2055, तो वो नोटिस करते हैं कि नेचर के अंदर कुछ चेंज आ रखा है। जो लोग थे सफारी कंपनी में, they were also looking different. जो एयर था उसके अंदर एक केमिकल टेंट था, और जो स्पेलिंग था सफारी कंपनी का that was also changed, जो कि इम्प्लाई करता है कि इंग्लिश लैंग्वेज भी डिफरेंट था उस टाइम पे। फिर उनको पता चलता है कि भाई किथ नहीं जीता था एक्चुअल में, जीता था दस्चर, जो कि एक क्या था, एंटी इंटेलेक्चुअल था। और अब उसने क्या किया है, जो पूरा यूएस है उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया है एक फेसिस्ट स्टेट में। अब सब सोचते हैं कि इसका रीज़न क्या था, तो इसका जो एक मेन रीज़न था वो ये था कि जो स्किल हैं, जब वो भटक गए थे रास्ते से, तो उनका पैर एक बटरफ्लाई पे आ गया था, जिसकी वजह से वो मर गई थी। तो उनके बूट के साथ वो चिपक गया था। तो जो बटरफ्लाई है उसको बताया गया है कि वो ग्रीन और गोल्डन ब्लैक बटरफ्लाई है। ग्रीन यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है प्री हिस्टोरिक टाइम को, गोल्ड यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है प्रेजेंट को, और ब्लैक यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है फेसिज्म को। तो यहाँ पे ये चीज़ दिखाया गया है कि एक बटरफ्लाई के मरने से जो पूरा एनवायरनमेंट था वहाँ का, अ, फ्यूचर का, वो चेंज हो गया। तो जो हमारे ऑथर हैं वो यही बताना चाहते हैं कि अगर हल्का सा भी चेंज होगा पास्ट में तो उससे जो हमारा फ्यूचर है वो टोटली क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, कि उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा हमारे फ्यूचर पे, कुछ इस तरीके से। तो ये जो टेक्स्ट था वो बहुत ही इफेक्टिव और ग्रिपिंग नैरेटिव के साथ था, जो कि इंटरवीन करता है पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर में एक साथ। ठीक है, फिर वो एक जो इकोलॉजिकल कॉन्शियसनेस है उसको भी क्रिएट करता है और इम्पोर्टेंस बताता है जो बैलेंस होता है हमारा फूड वेब वाला या फिर इकोलॉजिकल बैलेंस, उसको मेंटेन करने का। फिर यहाँ पे बटरफ्लाई इफेक्ट की बात की गई है, जिसको हम रिलेट कर सकते हैं chaos theory by Edward Norton Horns, जो कि नाइनटीन सिक्सटीज़ में आई थी, कि एक छोटे से जीव की हत्या से जो पूरा एनवायरनमेंट है वो चेंज हो सकता है। फिर जो वर्ड है एंथ्रोपोसीन, उसको कॉइन किया था किसने, पॉल क्रट्ज़न ने, जो कि सजेस्ट करते हैं कि जो हमारा बायोस्फीयर और जियोलॉजिकल टाइम है वो फंडामेंटली ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है बाय द ह्यूमन एक्टिविटी। तो ये था इस स्टोरी के बारे में, होप you understood that.
Please don't forget to share the video, like it and subscribe the channel. You can drop your questions into the comment box. I'll try to answer them all and suggest the topic for the next video so that I can help you guys. So that was all about the video. Thank you so much. Stay healthy, stay happy, stay blessed.